हेलो एवरीवन, एजू चैनल से मैं तेज परमार CMAT 2024 की फुल डिटेल इस वीडियो में लेकर आया हूं। इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या ELIGIBILITY होती है, क्या कॉलेज के एडमिशन क्राइटेरियाज होते हैं, क्या एग्जाम का पैटर्न होता है, एग्जाम कौन करवाता है, एग्जाम कब होगा, सारी डिटेल मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूं और COLLEGES के बारे में भी हम यहां पर बात करने वाले हैं। तो बने रहिएगा इस वीडियो के एंड तक, पूरा डिटेल वीडियो मैं देने वाला हूं CMAT 2024 का। तो चलिए तो शुरू करते हैं। यहां पर हम बात करने वाले हैं CMAT 2024 का और कब से स्टार्ट किया जाए। तो स्टार्ट करने का समय तो बहुत बेहतरीन सा होता है बेटा, वो भी हम बात करने वाले हैं। चलिए तो सबसे पहले बात कर लें कि CMAT common management aptitude test होता है, जो कि मैनेजमेंट मतलब MBA प्रोग्राम्स के लिए होता है और NTA को, CMAT को, कॉमन मैनेजमेंट aptitude test को NTA कंडक्ट करवाता है। NTA National Testing Agency है जो बहुत सारी एग्जाम को कंडक्ट करवाता है और यहां पर करीब करीब थाउजेंड प्लस COLLEGES हैं जो कि रजिस्टर्ड है विद NTA अपने एडमिशन CMAT के थ्रू देने के लिए, राइट। अगर मैं बात करूं इंदौर एमपी की, जैसे मैं बिलोंग करता हूं, तो इंदौर में CMAT में जो एडमिशंस होते हैं हमारे इंदौर में, वो होते हैं दो बड़े COLLEGES में, जो दो टॉप के COLLEGES हैं इंदौर के मैनेजमेंट के, एक है डीएवी का आईएमएस आईपीएस और दूसरा है प्रेस्टीज कॉलेज, राइट। ये दोनों ही मैनेजमेंट में इनका अच्छा नाम चलता है, ये दोनों ही यहाँ से एडमिशन देते हैं। ऐसे बहुत सारे COLLEGES हर शहर में अपने अपने अच्छे टॉप के COLLEGES जो कि CMAT के थ्रू एडमिशन देते हैं। देखिए MBA में एडमिशन बहुत सारे COLLEGES डायरेक्ट ले लेते हैं और बहुत सारे colleges CMAT, CAT and other exams का, सैट एग्जाम्स के स्कोर को एक्सेप्ट करके एडमिशन लेते हैं। कैट के बाद जो सबसे ज्यादा हम बोल सकते हैं कॉमन एग्जाम है मैनेजमेंट एंट्रेंस का, वो है CMAT. कैट के बाद जो सबसे ज्यादा कॉमन एग्जाम है वो CMAT है। कैट के बाद अगर बच्चे को लगता है कि नहीं मुझे एक, एक अच्छा कॉलेज चाहिए और कैट से मेरा नहीं हो पा रहा है, तो वो CMAT पे आता है। एक एवरेज बच्चा जिसके लिए कैट एक बहुत बड़ा टफ चीज हो जाती है, ड्रीम हो जाता है कि भाई मैं वो मतलब वो क्रैक नहीं कर पाता, उसको लगता है कि यार नहीं ये कैट एक थोड़ा सा एक डिफिकल्ट है because of हमारा बैकग्राउंड वैसा नहीं रहा, तो CMAT उसके लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी होती है। CMAT एक मॉडरेट लेवल का एग्जाम होता है जिसको जिसको सिक्स मंथ मिनिमम में आप प्रिपेयर करके एग्जाम को क्रैक कर सकते हो, राइट। छह महीने की प्रिपरेशन में भी आप एग्जाम को क्रैक क्रैक कर सकते हो इजीली। तो क्वालिफिकेशंस क्या चाहिए, बहुत सिंपल सा है, 50% चाहिए जनरल कैटेगरी के लिए। आप किसी भी फील्ड में ग्रेजुएट हो चलेगा। ग्रेजुएशन जो होगी वो यूनिवर्सिटी जो होगी वो एक एफिलिएटेड यूनिवर्सिटी होना चाहिए, ऐसी यूनिवर्सिटी नहीं है जो कि कहीं ना कहीं फर्जीवाड़ा करवाती हो, राइट। 45% S C S T P W P W D categories के लिए यहाँ पर होता है। फाइनल ईयर स्टूडेंट का क्लियर होना चाहिए, फाइनल ईयर का जो है वो फाइनल ईयर में होना चाहिए, राइट, या फिर वो फाइनल ईयर क्लियर हो। एज लिमिट की कोई यहां पर परेशानी नहीं, किसी भी एज का बच्चा यहां पर दे सकता है, ठीक है। चलिए तो ELIGIBILITY तो बहुत क्लियर है। अब यहां पर हम बात करते हैं स्टार्ट करने की। तो देखिए यहां पर अगर मैं जब बात करता हूं ना स्टार्ट करने की क्लास, तो आपको एक बात ध्यान रखनी है कि स्टार्ट आप जो डे होता है ना, स्टार्ट कब से किया जाए, तो सबसे इंपॉर्टेंट डेट होती है स्टार्ट करने की। तो पहले तो मुझे एग्जाम कौन सी देनी वो डिसाइड करना है, फिर स्टार्ट करने की सबसे इंपॉर्टेंट डेट होती है कि when to start. तो बहुत प्यारा समय होता है आज।
ठीक है, टुडे, तो टुडे जो होता है वो इंपॉर्टेंट डे होता है एग्जाम की प्रिपरेशन के स्टार्ट करने का या किसी भी काम को स्टार्ट करने का, राइट। तो आज आप, आज से ही आप स्टार्ट कर दीजिएगा प्रिपरेशन। प्रिपरेशन करने के लिए बहुत सारे मोड हो सकते हैं। हमारी लाइव क्लासेस भी चलती हैं जिसमें हम ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों लेते हैं। आपको लगता है कि वन टू वन हमसे बैठ कर पढ़ना है हमारी क्लासेस पे आकर, तो आप हमारी क्लासेस पे आकर पढ़ सकते हैं। या फिर आपको लगता है कि हमसे रिकॉर्डेड लेक्चर्स परचेज करके आप पढ़ सकते हैं, तो वो भी पढ़ सकते हैं, राइट। यहाँ पर topic wise test, e book, mock test, ये सारी चीजें हम आपको देने वाले होते हैं। और ये जो सारा पैकेज हम आपको कंप्लीट कंप्लीट कॉम्प्रिहेंसिव पैकेज जो देते हैं, वो जो पैकेज होगा जिसमें पूरा कोर्स कवर होगा, राइट। हमारी दो ब्रांचेस हैं, अगर इंदौर में आप ऑफलाइन आते हैं तो अन्नपूर्णा रोड एंड भंवरकुआ पे दो जगह पर ब्रांचेस हैं। आप हमको यहाँ पर ब्रांचेस पे आकर सर्च कर सकते हैं। चलिए, तो यहाँ पर स्टार्ट की तो बात मैंने करवा दी, बता दी कि आप हमसे जुड़कर स्टार्ट कर सकते हैं करना चाहें तो। अब यहाँ पर आते हैं पेपर पैटर्न पे, राइट। पेपर पैटर्न क्या होता है? तो पेपर पैटर्न के अंदर अगर मैं बात करूं तो यहां पर आपको फाइव डिफरेंट सब्जेक्ट्स मिलेंगे। Subject number one logical reasoning, quantitative aptitude and data interpretation, फिर logical subject number one language comprehension है, फिर logic quantitative aptitude, logical reasoning, four general awareness and fifth innovation and e-ship. ये फाइव डिफरेंट सब्जेक्ट्स हैं जिसको आप कवर करके आप आपका स्कोर बहुत अच्छा कर सकते हैं। पांचों सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए आपके पास एक बहुत बढ़िया अच्छा समय हो सकता है। अभी आपका जो मंथ यहाँ चल रहा है जुलाई चल रहा है, अब एग्जाम कब होगी वो भी हम बात कर लेंगे, पर अभी जुलाई है तो मैं आपको बता दूं जुलाई आधा हो चुका है, तो हम अगस्त से भी प्लान करते हैं, तो अगस्त मतलब जुलाई एंड अगस्त के बीच में स्टार्ट करते हैं, तो अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, हमारे पास सिक्स मंथ है जनवरी तक के, हम इसको कोर्स को कंप्लीट करके रिवाइज अच्छे से कर सकते हैं। जैन के बाद कभी भी एग्जाम हो सकता है, तो वो एग्जाम मई जून तक भी हो सकता है लेट, पर हम जनवरी तक लास्ट मान के चले कि अगर हम प्रिपरेशन भी स्टार्ट कर रहे हैं तो जैन तक हम कंप्लीट कर लें, राइट। तो प्रिपरेशन को हम जनवरी तक कंप्लीट कर सकते हैं और उसके बाद revision, test paper, mock test and all ये सारी चीजें कर सकते हैं। बहुत मिनिमम कॉस्ट में हम आपको करवा सकते हैं। देखिए ट्वेंटी क्वेश्चन हैं, चार फोर मार्क्स आपको करेक्ट करने पे मिलेंगे और गलती करने पे वन मार्क्स कट भी सकते हैं। टोटल 80 80 मार्क्स के हर सेक्शन होंगे, सेक्शन कट ऑफ फिलहाल नहीं होता, आपको ओवरऑल ही देखना होता है। तो 400 में से क्या स्कोर आपका बनता है और उसके बाद जो स्कोर बनता है वो आता है परसेंटाइल में। परसेंटाइल एक्चुअल में क्या होता है, जो टॉपर्स होते हैं उसके मार्क्स से कंपेयर करके, जो हाईएस्ट मार्क्स होते हैं उससे कंपेयर करके आपके कितने मार्क्स हैं, उसके उसके रिस्पेक्ट में आपके कितने मार्क्स हैं, उसको परसेंटाइल में काउंट किया जाता है, राइट। तो यहाँ पर पेपर पैटर्न आपके सामने है, फाइव डिफरेंट टाइप के यहाँ पर सेक्शंस होंगे जिसमें इंग्लिश होगा, मैथ्स होगा, लॉजिकल रीजनिंग, जनरल अवेयरनेस और इनोवेशन, राइट। तो पांचों सब्जेक्ट्स हैं, तैयारी धीरे धीरे भी करेंगे तो बहुत आसानी से सिक्स मंथ में हो सकती है और अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। फिर आते हैं हम इसके syllabus पे, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये syllabus पूरा arithmetic, algebra, number system, modern math, geometry, ये पूरा syllabus आप देखें, लगभग लगभग सारे टॉपिक्स इसमें कवर होते हैं। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे पेपर में इसमें भी हो जाता है, पर इतना पढ़ने पे आपका बहुत कुछ कवर हो सकता है, राइट।
तो ये पूरा हमारा syllabus है जिसमें percentage, profit loss, ratio proportion, averages, partnership, simple and compound interest, problem on ages, mixture alligation, time and speed, time and work, फिर quadratic equation, linear equation, logarithm, all, ये सारी चीजें यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी, राइट। तो ये पूरा की पूरा आपका एक syllabus है। मॉडर्न मैथ्स में परमुटेशन, कॉम्बिनेशन, प्रोबेबिलिटी, ज्योमेट्री के अंदर line, triangle, circle, parabola, mensuration, ठीक है, ये सारी चीजें हमें पढ़नी है। नंबर सिस्टम सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, वो भी है यहाँ पर। तो ये पूरा मैथ्स के अंदर arithmetic, algebra, number system, modern maths and geometry, ये सारा आप पढ़िएगा। फिर आपको लगता है तो हमसे ज्वाइन करके भी पढ़ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, लॉजिकल रीजनिंग का syllabus आप देखिए। लॉजिकल रीजनिंग में ट्रेडिशनल लॉजिक्स हैं और फिर verbal, critical verbal and analytical logical. इसमें alphabetic test, coding decoding, blood relation, direction sense, clock and calendar, non verbal में, ठीक है, इस तरह से है। Statement assumptions, statement course of action and all, ये सारा है। स्टेटमेंट इन्फ्रेंस, तो ये आ, है। इसके बाद एनालॉजिकल लॉजिकल लॉजिक्स है, एनालिटिकल लॉजिकल्स में लीनियर, सर्कुलर, डिस्ट्रीब्यूशन, सेक्शंस, ये सब अरेंजमेंट्स में है, राइट। और पजल्स भी आते हैं। ये देखो लॉजिकल रीजनिंग जो है ना वो ऐसा है कि यहाँ पर 20 में से ना बच्चा 18 तो करेक्ट कर ही लेता है अगर सिस्टमेटिकली वो पढ़ के आए तो। ये स्कोरिंग है बच्चों, ये स्कोरिंग है। एक एक टॉपिक क्लियर अच्छे से पढ़ो, क्लियरिटी से पढ़ो, आपको यहाँ पर 20 में से 80 क्वेश्चंस लगाने को मिल सकते हैं और मिल भी जाते हैं, ठीक है। चलिए इंग्लिश वर्बल, वर्बल एबिलिटी पे हम बात करते हैं। तो इंग्लिश के यहाँ पर हम जब बात करें तो इंग्लिश के अंदर वोकेब आपका बहुत अच्छा होना चाहिए, ग्रामर आपके अच्छे होना चाहिए और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन अच्छा होना चाहिए। यहाँ पर आप न्यूज़पेपर की हेल्प ले सकते हैं, डेली न्यूज़पेपर पढ़ेंगे और वो भी कौन सा वाला बच्चों, इंग्लिश वाला, ठीक है, English, the Hindu, Times of India या फिर और इस तरह से जो पेपर्स होते हैं वो आप ज़रा पढ़िए, जो टॉप के पेपर्स होते हैं या आपके एरिया में जो भी आता हो आप उसको इंग्लिश न्यूज़पेपर को आप मंगवाइए, उसको पढ़िए, तो इससे आपकी बहुत सारी हेल्प हो सकती है। बाकी तो क्लासेस से आपको ये सारी चीज़ें पढ़नी है ना, grammar and vocab and all, right. तो ये आपकी रीडिंग की एक प्रैक्टिस यहाँ पर बहुत अच्छी होना चाहिए ताकि आपके दो फायदे हों। वो दूसरा फायदा क्या, अगर आप रीडिंग की अच्छी प्रैक्टिस है तो आपका पेपर भी थोड़ा सा सिस्टमेटिकली जल्दी भी हो जाएगा, राइट। हालांकि यहाँ पर टाइम का कोई बार नहीं होता, तीन घंटे का पेपर होता है, ठीक है, और आपको यहाँ पर हंड्रेड क्वेश्चंस होते हैं। चलिए तो अब यहाँ पर बात करें जनरल अवेयरनेस। जनरल अवेयरनेस का ये पूरा syllabus है, static, current, business GK. Business GK का आजकल कुछ पार्ट जो है ना वो इसका इनोवेशन एंड ईशिप में बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, राइट। थोड़ा बहुत इधर भी वो डाल देते हैं, पर आजकल जो है जो पेपर पेपर पैटर्न जो नया बना है उसमें पहले एक्चुअल में क्या था, ये जो ये जो आपका जनरल अवेयरनेस का है इसमें हर तरह का स्टैटिक एंड करंट तो आपको पूरा पूरा पढ़ना है, ये बिजनेस भी आपको पढ़ना है, राइट। अब यहाँ पर क्या होता है कि एक नया पार्ट इन्होंने जो जोड़ा है पिछले दो अटेम्प्ट से, उसमें इनोवेशन एंड ईशिप यहाँ पर ऐड किया गया है, जो कि बिजनेस जो बिजनेस मैनेजमेंट वाले बच्चे होते हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट भी होता है। पहले था नहीं, इनको ऐड किया गया है, जिसमें economy, business, world, political, sports, culture, society, इन सब पे क्वेश्चंस बन सकते हैं, राइट। चलिए अब इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लें तो इंपॉर्टेंट डेट्स में इसके एग्जाम फॉर्म का बात है तो इस, इसके एग्जाम फॉर्म अगर मैं पास्ट ईयर की बात करूं तो मैं में इसका एग्जाम हुआ था, राइट। तो मैं मई में इसका एग्जाम पास्ट ईयर में हुआ था, ठीक है, मतलब CMAT 23 वाला जो था CMAT 23, ठीक है, वो कब हुआ था बच्चों? मई में हुआ था। पर ऐसा ऐसा मई में पहले भी हुआ है क्या? नहीं, मई में पहले कभी नहीं हुआ। पहले तो ये एग्जाम जनवरी में ही होता था, धीरे धीरे लेट होके मार्च अप्रैल में गया, अब जो सीधे मई में हुआ है, राइट। तो एग्जाम इस बार थोड़ा सा एग्जाम का पूरा जो सीक्वेंस था वो थोड़ा सा लेट होता गया और वो इस तरह से लेट हुआ, राइट। तो ये CMAT का इंपॉर्टेंट डेट्स में तो अभी एग्जाम का ही है, इसके एक महीने पहले फॉर्म आए थे, तो वन मंथ आप फॉर्म का मान लो, ठीक है। तो अभी हम मान के चलें कि अगर फॉर्म आते भी हैं, जैन में भी एग्जाम होता है, हालांकि जैन में पॉसिबिलिटीज नहीं है, पर फेब मार्च में भी एग्जाम होता है, तो आप, आप ये मान के चलिए कि जनवरी के बाद कभी भी फॉर्म आने के चांसेस हो सकते हैं। अगर एग्जाम फेब या मार्च में भी होता है तो इनके बीच में फॉर्म आ सकते हैं। तो CMAT 24 की हम बात कर रहे हैं 2024, तो उसके लिए आप तैयार रहिए कि हम यहां पर बात करें तो फॉर्म जो होगा वो कब तक आ सकता है, जैन के बाद, जनवरी के बाद कभी भी आ सकता है। जनवरी के बाद एग्जाम के लिए आप पूरा प्रिपेयर हो जाइए जनवरी तक, उसके बाद आप पूरा फोकस एग्जाम पे दीजिए। आप क्या लाना चाहिए मुझे एग्जाम में, स्कोर मुझे क्या करना चाहिए, वो यहां पर आप थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा कि आपको एग्जाम के अंदर थोड़ा सा टॉप, यहां पर हम top 10, top 30, top 15, top 100 college के कट ऑफ की बात करें तो कट ऑफ बड़ा, देखिए कट ऑफ एक बड़ा टिपिकल सवाल होता है, cut off cut off cut off, हर कोई cut off cut off cut off. क्या हर साल का कट ऑफ सेम होता है हर एग्जाम का? पॉसिबल ही नहीं है। मैं आपको पुराना कट ऑफ बता दूं, नया कट ऑफ कुछ और हो सकता है, उसके पहले कट ऑफ कुछ और था। हर बार कट ऑफ चेंज होते हैं। कट ऑफ का मतलब ही होता है कि लास्ट सिलेक्शंस किस मार्क्स पे हुए हैं या किस परसेंटाइल पे हुए कट ऑफ होता है। पर मैं आपको बता दूं कट ऑफ के लिए टॉप कॉलेजेस हैं तो आपको 98, 99 के अबाव ही लाना होंगे, अबाव अबाव, ठीक है, बिलो भी नहीं बोल रहा मैं आपको, तो 98, 99 परसेंटाइल के अबाव ही लाना होंगे, ठीक है। और बाकी फिर उसके बाद जैसे जैसे आपके मार्क्स आ रहे हैं वैसे वैसे आपको कॉलेजेस <coughs> मिल सकते हैं, राइट। तो यहां पर मैं आपको क्या बात कर रहा हूं कि 99 के अबाव लाने पे तो आपको top 10 में चांसेस बहुत कुछ हैं, ठीक है। फिर उसके बाद 95 से 95 से 98 टॉप 30 पे आप आ सकते हैं, अबाव 95, 98, 95 के अबाव पे आप यहाँ टॉप 38 पे 30 पे आ सकते हैं। फिर 90 के अबाव में टॉप 50 और फिर 80 के अबाव में टॉप 100 के अंदर, राइट। पर आपको, आपको मैं आपको क्या बता रहा हूँ, आपको यहाँ पर अगर टॉप वॉप की जो बातें हैं हमको यहीं पर सोचना है तो हमें 90 99 परसेंटाइल लाना होंगे। 99 98 परसेंटाइल लाने के लिए मुझे कितना चाहिए, तो मुझे 300 अबाव स्कोर चाहिए, 300 अबाव स्कोर चाहिए, ठीक है। इतना मैं ले आऊं कितने में से बेटा, आउट ऑफ 400। अगर इतना ले आते हैं तो बात बन सकती है, और इससे थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी हो जाता है डिपेंड ऑन सिचुएशन कि पेपर पैटर्न कैसा रहा। पर आप 300 अबाव को टारगेट रखते हैं, 400 में से 300, तो आपके चांसेस बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं टॉप COLLEGES, India के टॉप COLLEGES जो कि CMAT के अंदर आते हैं वो आपको मिलने के, राइट। अब सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है, अलग-अलग कॉलेज का अलग-अलग प्रोसेस है, पर एक जनरल प्रोसेस जो थोड़ा सा टिपिकल COLLEGES के होते हैं उसमें ग्रुप डिस्कशन भी होता है। हर कॉलेज में ग्रुप डिस्कशन नहीं होता, पर्सनल इंटरव्यू भी होते हैं कुछ COLLEGES में, कुछ COLLEGES में फिर written ability test, academic records देखा जाता है, gender diversity and work experience, ये सारी चीजों को चेक किया जाता है। पर मैं आपको फिर बता दूं, हर कॉलेज का अपना अपना सिस्टम है। कुछ COLLEGES में कुछ प्रोसेस होती है, कुछ में नहीं, कुछ में कुछ भी नहीं होता, कुछ भी नहीं होता, और कुछ COLLEGES में डायरेक्ट एडमिशन दे देते हैं। लाइक हम अगर इंदौर की बात कर ले हमारे, तो इंदौर में अगर हम बात करें तो यहाँ पर डायरेक्ट आपको CMAT स्कोर पे एडमिशन मिलता है, आपको काउंसलिंग फॉर्म भरना होता है, आपकी रैंक के हिसाब से आपको बुलाया जाता है, रैंक अच्छी है तो आपको डायरेक्टली एडमिशन मिल जाता है, राइट। आपका नाम लिस्ट में आता है, आपको सिर्फ एडमिशन फॉर्मेलिटीज को कंप्लीट करना है और वो फॉर्मेलिटीज के बाद आपका एडमिशन डन है। चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं, यहां पर हम बात करते हैं टॉप COLLEGES। टॉप COLLEGES की लिस्ट है, आप देख लीजिएगा जरा यहां पर। अब यहां पर JBIMS, SIMSREE और Welingkar, K J Somaiya, gym Goa, Great Lake channel Chennai का, और N I B M Pune, A B B S Bangalore, I M S and Prestige Indore की हम बात करें तो ये भी एक टॉप अच्छा कॉलेज है। एम पी की हम बात करें, N M Dalmia, Asia Pacific, Jaipuria Noida का, राइट। तो ये बहुत सारे COLLEGES भी हैं यहाँ पर। COLLEGES को टारगेट, आपको COLLEGES का टारगेट तो रखना है, पर पहले आप शुरू करना है। शुरू कर दिया ना तो काम खत्म होता है, राइट। तो हमें ये सारी चीजें करनी है। CMAT के eligibility, paper pattern, important dates, cut off, selection process, ये सारी चीजें मैंने आपको बताई, राइट। अब आपको करना क्या है, आपको तैयारी स्टार्ट करनी है। तैयारी स्टार्ट करने के लिए आप हमसे ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरह से जुड़ सकते हैं। आप हमको मैसेज करके बता सकते हैं कि यस आप रेडी हैं तैयारी करने के लिए, आप स्टार्ट करना चाहते हैं तो हम आपके साथ हैं, हमारी टीम आपके साथ है। ऑल द बेस्ट स्टूडेंट्स, इसी तरह के अच्छे अच्छे इन्फॉर्मेशन लेकर हम और हमारी टीम आपके साथ आती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।